अस्सलाम वालेकुम, Nisha Ki Kainaat में आप सबका स्वागत है। आ चुकी हूँ फिर से एक न्यू रेसिपी वीडियो के साथ। तो चलो आपको आगे बताते हैं आज मैं क्या बनाने वाली हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ मटन nalli nihari। तो ये बनाने के लिए हमें जो जो मसाले चाहिए हमने पहले से निकाल के रख लिया है। कश्मीरी लाल मिर्च, जिंजर गार्लिक का पेस्ट, नमक आपको जितना डालना है वो हिसाब से आप नमक ले लीजिए, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर और कुछ खड़े मसाले लिए हैं जिसमें मैंने लिया है दो तेज़पत्ता, दो लकड़ी, थोड़ी सी लौंग, काली मिर्च, दो फूल, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हमको यहाँ पर कुकर में ऑयल डालना है, फिर जो खड़े मसाले हमने आपको दिखाए थे वो इसमें पूरा डाल देना है। उसके बाद हमने यहाँ पर नल्ली को अच्छी तरीके से नमक के पानी से भी वॉश कर लिया था। आपको सब नल्ली इसमें एक एक करके डाल देना है। मैंने यहाँ पर आधा किलो लिया था। आप लोग, आप लोग को जितना बनाना है आप लोग उतना बना सकते हो। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट। जितने भी मसाले मैंने बताया था वन बाय वन करके मैं इसमें सब मसाले ऐड कर दूँगी। हल्दी, उसके बाद रेड चिली पाउडर। अगर आप लोग को तीखा कम पसंद है तो आप लोग ये, ये चीज़ को भी कम डाल सकते हो, लेकिन हमारे यहाँ तीखा खाते हैं। नमक आपको आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी nalli nihari का मसाला, जो कि और तीखा आता है, तो मतलब तीखा ही होता है, तो आप लोग इसके लिए रेड चिली पाउडर कम डालें। उसके बाद मैं यहाँ पर डालूँगी एक गिलास भरकर पानी ऐड करेंगे। उसके बाद मैं इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए पकाऊंगी मीडियम फ्लेम पर। ओपन करूँगी। ओपन करने के बाद मैं यहाँ पर प्याज, तीन से चार प्याज का बरिस्ता बनाया था मैंने, वो इसमें ऐड कर दूँगी और इसे वापस से ढककर पाँच मिनट पकाकर मिक्स करने के बाद उसके बाद मैं यहाँ पर कुकर की लिड लगाऊंगी और इसे पकाना है आपको सात से आठ सीटी आने तक का या नौ भी सीटी आने तक का। कभी-कभी कोई कोई गोश्त गलता नहीं है। इसके बाद आपको ओपन करना है और चेक करना है बीच में। और ये जो ऑयल है मैं निकाल ले रही हूँ क्योंकि मुझे सर्विंग के टाइम डालूँगी मैं। ये आटे का गोल बना लिया है मैंने, धनिया और मिर्ची कट करके रख लिया है मैंने। फिर मैं यहाँ पर आटे का गोल डालूँगी। इससे क्या होगा कि जो हमारी ग्रेवी है वो अच्छी तरीके से थिक हो जाएगी। और ग्रीन चिलीज़ जो मैंने कट किया था वो ऐड करूँगी और धनिया ऐड कर दूँगी। आप लोग देख सकते हो कितने अच्छी तरीके से गोश्त गल चुका है, हड्डी से भी छूट रहा है, तो मतलब गोश्त अच्छी तरीके से पक गया है। दस मिनट के लिए और पकाएंगे थोड़ा सा पानी डालकर और सर्व करेंगे इसे गर्मा गर्म। ऊपर मैंने जो बच तेल निकाला था वो डाल रही हूँ और मैंने तंदूरी रोटी बनाया था, तो आप लोग भी सर्व करें इसे गर्मा गर्म तंदूरी रोटी के साथ। आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। निशा के हाथ की nalli nihari आपने एक बार बनाई तो आप ज़रूर बनाओगे। Like share subscribe.